यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। आज हम लोग जो इश्यू उठाने वाले हैं वो करिश्मा भोसले केस है। करिश्मा भोसले जिस तरह से एक मस्जिद में गई और मस्जिद में जाकर उन्होंने मस्जिद से रिक्वेस्ट किया कि कृपया करके हमारे घर में कुछ बीमार हैं, आपका लाउड स्पीकर हमारे घर के बिल्कुल सामने लगा हुआ है, इसलिए हमको बहुत समस्याएं होती हैं, अजान बंद कर दीजिए या अजान बहुत स्लो कर लीजिए, ऐसा रिक्वेस्ट उन्होंने किया। उससे पहले वो आ, पुलिस स्टेशन जा चुकी थी, उससे पहले वो आ, कमिश्नर को भी चिट्ठी दे चुकी थी, ऐसा उन्होंने कहा। लेकिन उसके बाद जब वो वहाँ कहने गई तीन बजे, तो तीन बजे कहने के बाद उनको पाँच बजे बुलाया गया और पाँच बजे इसलिए बुलाया गया क्योंकि वहाँ पर तैयार होकर लोगों को बैठना था, महिलाओं को भी तैयार होकर बैठना था। एक मुमताज़ नाम की महिला जिसका एलिगेशन उन्होंने लगाया है कि वो वहाँ पर ड्रग सप्लाई करती है उस कॉलोनी के अंदर, और बाद में वो कॉलोनी की बिल्डिंगें आई जो दिखाई दी जिसमें पता लगा कि नहीं, यहाँ तो बहुत क्लस्टर कॉलोनी है और बहुत पॉपुलेशन वहाँ पर रहती है। वो पॉपुलेशन हिंदू है मुसलमान है, इससे लेना देना नहीं होना चाहिए। मुझे लगता है कि ये एक वैश्विक प्रॉब्लम है, चाहे वो अजान की प्रॉब्लम रही हो या कोई और, ये हॉर्न बजाने की प्रॉब्लम है। लोग कारों में बड़े बड़े स्टीरियो लगाकर बगल से निकलते हैं, धमाके करते हैं, गाड़ी में अलग से बाइ, बाइक में अलग से एक वो लगाते हैं जिससे बच्चे वो हॉर्न बजाएं तो बच्चे भी उठ जाते हैं, या उनके साइलेंसर्स निकाल कर रख देते हैं, बाइक बहुत तेज़ भड़ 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 करती है। ये सब पोल्यूशन की प्रॉब्लम है। तो जो उन्होंने किया वो उन्होंने पूरे देश के समाज को एक तरफ आकर्षित किया और पूरे देश को ये मैसेज दिया कि जब तक आप बोलेंगे नहीं तब तक कोई सुनने वाला है नहीं, और उन्होंने स्ट्रिक्टली अपने काम को अंजाम दिया। अच्छा, और किसी ने ये किया कि उनके अगल बगल जो लोग खड़े हुए थे उन्होंने उसकी वीडियोग्राफी बना ली, अदरवाइज़ मुझे लगता है कि वो मैटर दब जाता। और इशू इसलिए और जब अब बन रहा है क्योंकि पुलिस स्टेशन जिसको अजान बंद करवानी थी, जिसको नॉइज़ पोल्यूशन कम करना था, पुलिस स्टेशन खुद ने करिश्मा भोसले के खिलाफ एक नोटिस इशू कर दिया वन फोर्टी नाइन सीआरपीसी में, और उस नोटिस में कहा कि आप वहाँ पर सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने के लिए या बिना पुलिस को इन्फॉर्म किए या बिना पुलिस की अनुमति लिए आप वहाँ पर चले गए और आपने ये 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 किया जिससे कि इन्वायरमेंट ख़राब हो सकता था और समस्याएं आ सकती थी, कृपया करके दोबारा आप ऐसा मत जाइए, अदरवाइज़ हम आपके खिलाफ ये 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 कार्रवाई करने जा रहे हैं। पुलिस की भूमिका तो हम उस वीडियो में भी देख सकते हैं जिसमें वो व्यक्ति जो वहाँ का ट्रस्टी है, उस मस्जिद का ट्रस्टी है, वो ये कह रहा है कि मेरे पास क्यों आई, पुलिस के पास जाना था, मेरे पास क्यों आई, मुकदमा लिखवाना था, मेरे पास क्यों आई, एफआईआर लिखवानी थी, ऐसी वो चर्चाएं कर रहा है। इसका मतलब उस व्यक्ति के मन में किसी प्रकार के पुलिस का कोई खौफ नहीं है। महाराष्ट्र की सिचुएशन दिखाई दे सकती है कि इस समय पुलिस का कोई रोल वहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि जब वो मस्जिद में खड़े होकर कह रहा है कि हमारे पास क्यों आई, आपको पुलिस स्टेशन जाना चाहिए, और उसके बाद जब थोड़ी वार्ता आगे शुरू हुई तो पुलिस भी वहाँ पर पहुँच गई कि लड़की की माँ ने पुलिस को बुलाया, पुलिस वहाँ पर पहुँच गई। पुलिस वो लाउड स्पीकर को जिसके लिए गाइडलाइंस हैं उन लाउड स्पीकर को बंद करवाने के बजाय, उनको बोलने के बजाय उस महिला को और बच्चे को लेकर गए और सामने सामने वहाँ पर वो मुमताज़ नाम की महिला और उसके साथ की जो औरतें थीं वो उस पर हमले कर रहे हैं, उसको धक्का मुक्की कर रहे हैं, उसकी मॉब लिंचिंग वहाँ पर हो सकती थी, भीड़ अच्छी इकट्ठी हो गई थी मस्जिद में। और पुलिस क्या कर रही थी? पुलिस बचा रही थी। पुलिस को क्या करना था कि दोनों पार्टियों को उस समय पुलिस स्टेशन लेकर जाना था, दोनों पार्टियों से वार्ता करनी थी। उसके बाद लाउड स्पीकर एटलीस्ट जो महिला की रिक्वेस्ट है, जो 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 करिश्मा भोसले की रिक्वेस्ट है, उस रिक्वेस्ट को मानते हुए उनको बोलना था कि भाई लाउड स्पीकर स्लो कर लो, इतना स्लो कर लो कि आपको सुनाई दे, बाकी दुनिया को डिस्टर्ब ना करे। जबकि महाराष्ट्र के हाई कोर्ट ने 2015 में, मैं फिर से कहता हूं, जुलाई 2015 में महाराष्ट्र हाई कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को बाकायदा एक नोटिस दिया और उनसे कहा कि नॉइस पोल्यूशन रूल्स का पालन क्यों नहीं हो रहा है और ये लाउड स्पीकर क्यों बज रहे हैं। महाराष्ट्र सरकार ने उनको जवाब देते हुए कहा कि हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये जो प्रॉब्लम आई वो इंप्लीमेंटेशन की मेन प्रॉब्लम है कि इंप्लीमेंट कौन करवाएगा। स्टेट गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करवाती है, स्टेट गवर्नमेंट अगर वहाँ पर शांत हो जाए। अब उद्धव ठाकरे अपने आप को हिंदू हृदय सम्राट कहते ज़रूर हैं, उनके बेटे भी बड़े मंदिरों में जाते हैं, लेकिन अभी प्रैक्टिकली तो कुछ नहीं दिख रहा कि आप अगर एक नॉइज़ पोल्यूशन बंद नहीं करवा सकते, एक आप ध्वनि प्रदूषण बंद नहीं करवा सकते, आपको स्टेट चलाने का अधिकार क्या है? आप स्टेट को कैसे चलाएंगे? आप किसके लिए स्टेट चलाने वाले हैं? आप कैसे स्टेट चलाने वाले हैं जब आपको ये नहीं करना आता कि आप एक इम्प्लीमेंट, एक एक रूल जो बना हुआ है, हाई कोर्ट की डायरेक्शंस उस पर हैं, सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस उस पर हैं, केंद्र सरकार के रूल्स उस पर हैं, Environmental Act आपके पास रखा हुआ है, environment protection act, noise pollution rules बार बार अमेंड किए गए और सब कुछ है कि 10 डीबी से 70 डीबी के बीच ही किसी भी लाउड स्पीकर और किसी भी इंस्ट्रूमेंट जो ध्वनि करता हो उसकी वॉइस हो सकती, उससे ज़्यादा उसकी वॉइस नहीं हो सकती। तो क्यों नहीं, मुझे ये नहीं समझ आता कभी कभी कि क्यों नहीं देश में मिनिस्ट्रियां इस तरह का आदेश देती हैं कि कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो ध्वनि ध्वनि करता हो उसकी वॉल्यूम 70 डीबी से ऊपर खुल ही नहीं सकती। जो ये बड़े बड़े हॉर्न लगाकर, लाउड स्पीकर लगाकर देश भर को परेशान करते हैं, पूरे इलाके को परेशान करते हैं, और वो सीक्वेंस में चलते हैं। मालूम पड़ा एक अभी यहाँ अजान हुई और तीन किलोमीटर तक उसकी आवाज़ जाती, तीन किलोमीटर बाद दूसरी लाउड स्पीकर है और वो एक एक करके दस पंद्रह बीस मिनट तक बजते ही रहते हैं, पूरे एरिए में वो डिस्टर्ब कर देते हैं।
तो क्यों नहीं हॉर्न बंद करती सरकार जब नॉइज़ पोल्यूशन रूल्स हैं? क्यों नहीं जो मैन्युफैक्चरर हैं उन मैन्युफैक्चरर्स को ये डायरेक्शन देती कि आप 70 डीबी से ऊपर का कोई इंस्ट्रूमेंट बना ही नहीं सकते, और अगर किसी को 70 डीबी से ऊपर का इंस्ट्रूमेंट चाहिए तो उसको लाइसेंस लेना पड़ेगा सरकार से, और सरकार से लाइसेंस लेते समय उसको बताना पड़ेगा कि उसको 70 डीबी से ऊपर का इंस्ट्रूमेंट क्यों चाहिए। जिसके पास लाइसेंस होगा, चाहे वो ये टेंट हाउस वाले हों, चाहे वो और लोग हों, चाहे किसी अन्य प्रकार के लोग चलाने वाले हों, जिसके पास लाइसेंस होगा वो ही केवल उसको <coughs> चला सकता है, उसके अलावा किसी और को वो इंस्ट्रूमेंट बेचे ही नहीं जा सकते। ये लाइसेंसिंग व्यवस्था कर देनी चाहिए। इसी प्रकार के जो हॉर्न हैं, जो जो और और इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उन पर भी इस प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस लागू कर देने की ये बन ही नहीं चाहिए, मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो सकती। मैन्युफैक्चरिंग होगी तो ये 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 नियम से जिसको दिया जाएगा उसका एक डेटा मेंटेन किया जाएगा और ये सब कुछ चलेगा। पहली बात। दूसरी बात आती है कि इसके पीछे के मैंने जैसे कहा कि रूल्स हैं, मैंने पीछे इम्प्लीमेंटेशन की जो मैं बात कर रहा हूं, UTTER PRADESH सरकार ने उस पर इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए जिसमें रमजान चल रहा था और कोविड का ये सब असर चल रहा था, UTTER PRADESH सरकार ने बाकायदा एक डायरेक्शन इशू की और उन्होंने कहा किसी भी मस्जिद से कोई अजान नहीं की जा सकती, कोई लाउड स्पीकर नहीं बजाया जा सकता। सलमान खुर्शीद हमारे देश के बड़े नेता हैं। सलमान खुर्शीद ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में उस ऑर्डर के खिलाफ एक पिटीशन डाली, पीआईएल डाली। सलमान खुर्शीद ने अपनी जिरह में कहा कि ये जो मामला है, इस मामले में अजान जो है वो इस्लाम का इंटीग्रल पार्ट है। कोर्ट ने भी कहा कि अजान इंटीग्रल पार्ट है, हमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन loud speaker is not an integral part of the Islam. अजान करिए, अजान का मतलब है आप आवाज लगाकर किसी को बुलाइए, अजान करके आवाज लगाइए, आवाज लगाकर लोगों को आगाह करिए कि भाई दो मिनट बाद, तीन मिनट बाद नमाज शुरू होने वाली है, आप लोग अपने घरों में या यहाँ आकर आप नमाज कर सकते हैं। लेकिन आप लाउड स्पीकर नहीं लगा सकते। लाउड स्पीकर की तो खोज ही उन्नीस सौ पच्चीस छब्बीस में हुई, तो उसका इंटीग्रल पार्ट कैसे हो जाएगा कि लाउड स्पीकर से शोर मचाए। इसलिए UTTER PRADESH सरकार ने अपनी दलील दी। उन्होंने कहा कि देखिए साहब, फंडामेंटल राइट आर्टिकल 21 के ये कह रहे हैं, आर्टिकल 19(1) ए के ये राइट कह रहे हैं, लेकिन आर्टिकल 19(1) ए या आर्टिकल 21 के राइट वहाँ तक हैं जहाँ तक दूसरे के राइट शुरू नहीं होते, दूसरे के राइट जब तक इन्फ्रिंज नहीं होते, और जैसे ही दूसरे के राइट उस पर इन्फ्रिंज होना शुरू कर देते हैं वैसे ही आपके राइट समाप्त हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 25 में हमको रिलीजियस प्रोपगेशन का राइट है, तो UTTER PRADESH सरकार ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में कहा कि आपको आर्टिकल 25 के राइट हैं, लेकिन वो पर्सनल राइट हैं, वो समाज में शोर मचाने के राइट नहीं है। उसमें लिखा हुआ है आर्टिकल 25 में, every person having a right to religion and propagation subject to the condition of the laws is in enforcement in India. ये जो कानून बने हुए हैं इन कानूनों के दायरे में, और कानून अगर हमने नॉइस पोल्यूशन एक्ट बाकायदा Environmental protection act 1986 पास किया और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के सेक्शन 6 में ये पावर दी कि उस पर रूल्स बनाने का अधिकार केंद्र सरकार को होगा। उस अधिकार को ध्यान में रखते हुए, लेकिन साथ में ये भी कहा कि केंद्र सरकार उसको डेलीगेट कर सकती। तो 1986 से लेकर 1989 तक लगभग केंद्र सरकार ने अपने जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन को लेकर रूल्स बनाने के राइट थे वो सारे स्टेट गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र कर दिए। लेकिन उसमें एक बात और भी है कि ये अधिकार ट्रांसफ़र करने के साथ साथ आपको सुपरसीड करने का अधिकार है, आपको ये जो है इसके ऊपर से कानून बनाने का अधिकार है। केंद्र सरकार ने जो जिस समय वाजपेयी जी की सरकार हुआ करती थी 2000 में नॉइस पोल्यूशन रूल्स बनाए और नॉइस पोल्यूशन रूल में सेक्शन 5 डाला। सेक्शन 5 में वो सारे वाद्य यंत्र कैसे चलाए जा सकते हैं और क्या हो सकता है उसका नियम डाला। मैं आपको ये दोनों ही एक्ट, नॉइस पोल्यूशन एक्ट जो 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 नॉइस पोल्यूशन रूल्स हैं और साथ में एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का और उसके रूल्स हैं, वो आपको इसके डिस्क्रिप्शन के लिंक में दूंगा, आप उसको पढ़िएगा, थोड़ा सा आपको पता लगेगा। <clears throat> तो क्या है कि आ, स्टेट को ट्रांसफ़र कर दिए, लेकिन केंद्र सरकार ने 2000 में रूल्स बनाए, उसके सेक्शन 5 में उन्होंने कहा किसी प्रकार का कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं बजाया जा सकता, साइलेंट जोन में तो बिल्कुल नहीं बनाया जा बजाया जा सकता। साइलेंट जोन से मतलब है जो रेजिडेंशियल एरिया है उसमें तो किसी प्रकार का कोई इंस्ट्रूमेंट बजाया ही नहीं जा सकता बिना अनुमति के। अब बिना अनुमति का मतलब हो गया कि आपको उस लोकल एरिया में, जैसे आपके यहाँ शादी है, बारात है, कोई और है, तो आप वहाँ पर जाकर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या जो जो मैजिस्ट्रेट रहता है, कमिश्नर रहता है, उससे अनुमति लेकर आइए कि साहब हमें ये ये चाहिए। उस रूल्स में भी उसने ये कहा कि रात में 10 बजे से सुबह 6 बजे तक अनुमति भी नहीं दी जा सकती। यानी कि जो अनुमति भी दी जा सकती है वो दिन के लिए अनुमति दी जा सकती है, रात के लिए तो अनुमति देने का राइट भी नहीं है। साथ में उसी कानून में ये कहा गया है कि पब्लिक प्लेसेस पर अनुमति दी जा सकती है, कोई सार्वजनिक कार्यक्रम करना है तो पब्लिक प्लेसेस पर करें, साइलेंट जोन पर बिल्कुल नहीं करें। और पब्लिक प्लेसेस पर जो आप करें उसके लिए भी आपको अनुमति चाहिए होगी। साथ में 2010 में, उससे पहले 2008 में सुप्रीम कोर्ट में एक नॉइस पोल्यूशन केस आया। उस समय के honourable justice R C Lahoti chief justice of India थे, उन्होंने उस पर डायरेक्शन इशू किया। उन्होंने कहा कि देखिए इन कानूनों के तहत जो परमिशन है वो परमिशन ऐसा नहीं है कि लोकल पुलिस स्टेशन का व्यक्ति परमिशन देता घूमेगा। इस परमिशन का मतलब है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज्ड व्यक्ति उस पर परमिशन देगा। हमने अक्सर देखा होगा लोग पुलिस स्टेशन में जाकर एक एप्लीकेशन दे आते हैं और साहब परमिशन दे दीजिए कि हम ये करना चाहते हैं। उन्होंने कहा ऐसी परमिशन इनके द्वारा नहीं दी जा सकती, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज्ड अथॉरिटी के द्वारा ही परमिशन दी जा सकती है।
दूसरा एक जो सेक्शन, जो, जो रूल नंबर 5 और उसके बाद रूल नंबर 5 ए 2010 में जोड़ा गया, तो रूल नंबर 5 ए में भी ये कहा गया कि देखिए ये जो 15 दिन इस, इस कानून में कहा गया कि 15 दिन के लिए ये नॉइस करने की अनुमति केंद्र सरकार, राज्य सरकार पहले से डिफाइन कर सकती, केवल 15 दिन के लिए। वो 15 दिन थ्रू आउट द ईयर होगा और वो 15 दिन पहले से आपको कैलेंडर जारी करना पड़ेगा कि आप वो कौन से 15 दिन है। ऐसा नहीं है कि आप अपने मन से आज 15 दिन आपने कर दिया कि भाई आप आ गए हो, चलो आप आ गए हो, आप चलो, और जो नहीं पहुंच पाया उसको कोई अनुमति नहीं। वो 15 दिन आपको कैलेंडर के द्वारा बताना पड़ेगा और वो 15 दिन की जो पोल्यूशन करने की, टोटल पोल्यूशन कर, टोटल इंस्ट्रूमेंट बजाने की जो 15 दिन की अनुमति है, वो अनुमति राज्य सरकारें अपने कैलेंडर में जारी करेंगी और वो अनुमति किसी तरह से एक्सटेंड नहीं हो सकती, वो राज्य सरकार के द्वारा ही जारी होगी और कोई कमिश्नर भी उसमें नहीं कर सकता। अब ये जो प्रॉब्लम है दिन में 5 बार जान करने की, ये प्रॉब्लम 15 दिन की तो नहीं आती और रेजिडेंशियल एरिया में तो टोटल प्रोहिबिटेड है। रेजिडेंशियल एरिया जो साइलेंस जोन है उसमें तो टोटल इंस्ट्रूमेंट बजाना ही प्रोहिबिटेड है। उन एरिया में 10 डीबी का जो हॉर्न है वो भी 10 डीबी का बजा सकते हैं, आप हॉर्न भी तेज नहीं बजा सकते क्योंकि वो रेजिडेंशियल एरिया है। इसलिए इनके जो सोल्यूशन है वो ये है कि आप अथॉरिटी के पास जाइए। अब इसमें अथॉरिटी कौन है वो अपने को देखना पड़ेगा। महाराष्ट्र एनवायरनमेंट कंट्रोल बोर्ड है, महाराष्ट्र में महाराष्ट्र एनवायरनमेंट कंट्रोल बोर्ड है। महाराष्ट्र एनवायरनमेंट कंट्रोल बोर्ड को डायरेक्शन दिया था ऑनरेबल मुंबई हाई कोर्ट ने, और जो बोर्ड है उस बोर्ड की जिम्मेवारी बनती है कि वो ऑथराइज करे कि किसके पास जाना है। वो एनवायरनमेंट कंट्रोल है। एनवायरनमेंट कंट्रोल से मतलब है कि जब आप कोई इंडस्ट्री लगाने जाते हैं, जब आप कुछ करने जाते हैं, जब आप कोई पेड़ काटने जाते हैं, तो आपको एक क्लेरिफिकेशन लाना पड़ता है, एक क्लियरेंस लानी पड़ती है एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट से। उस एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट के पास आपको जाना है, उनसे पूछना है कि आप मुझे बताइए कि आ, कौन सा व्यक्ति ऐसा है जो noise pollution के लिए आपने अपॉइंट किया है। उस व्यक्ति के पास जाकर आप रिटन एप्लीकेशन कीजिए और उसकी रिसीविंग लीजिए बाकायदा। ऑनलाइन एप्लीकेशनों का भी आजकल चलन चला हुआ है, तो आपको उस एरिया में, उस स्टेट में जो भी अथॉरिटी बैठी हुई है उसकी ऑनलाइन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री को ढूंढना है और वहां पर ऑनलाइन भी आप डालिए, उसकी सीसी आगे फॉरवर्ड करिए। जब वो इकट्ठा हो जाए और फिर भी उस पर कोई कार्रवाई ना हो तो आप जाकर पुलिस स्टेशन में एफआईआर करवाइए। ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है, ये नॉन कॉग्निजेबल, ये संज्ञेय अपराध है। बस इसकी खास बात यह है कि इसमें कोर्ट को एक्शन लेने से पहले राज्य सरकार के द्वारा कॉग्निजेंस सैंक्शन देना पड़ता है, प्रोसिक्यूशन सैंक्शन देना पड़ता है, क्योंकि ये राज्य सरकार की मिनिस्ट्री है, राज्य सरकार ने जैसे नियम बनाए होंगे वैसा होता है, तो राज्य सरकार उसको अपने स्तर से छूट दे सकती। जैसे UTTER PRADESH सरकार ने पुलिस को छूट दे रखी थी कि हमने ये नोटिफिकेशन कर दिया है, पुलिस स्टेशन में भेज दिया कि आपके एरिया में जहां कहीं भी इस तरह के लाउड स्पीकर्स बज रहे हैं आप स्वयं जाकर उसको बंद करवाइए, और आप जब वो आ, इस तरह की कोई वहां पर घटना हो तो आपको अधिकार है कि आप उनके खिलाफ मुकदमा करिए और उनको जेल में डालिए। यूपी में रमजान के दौरान, अभी पीछे ही रमजान निकला है, लॉकडाउन के दौरान था, रमजान के दौरान कई लोगों की गिरफ्तारियां भी की, कई के लाउड स्पीकर ले गए मस्जिदों में, उन्होंने सील कर दिया, मस्जिदों में ताले लगा दिए, मंदिरों में जो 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 लाउड स्पीकर लग रहे थे उनको बंद कर दिया। और केवल ये मस्जिदों की बात नहीं है, बंगाल का आशुतोष लहरी का केस आया, उन्होंने कहा कि देखिए आप दुर्गा पूजा ठीक है लेकिन आप रात में किसी को डिस्टर्ब नहीं कर सकते, दुर्गा पूजा ठीक है लेकिन आप साइलेंट जोन में नहीं बजा सकते, और आपको बजाना है तो आपको अनुमति चाहिए, और वो पंद्रह दिन से ऊपर की अनुमति हो नहीं सकती। इसलिए मुझे लगता है कि पूरे देश को जहां जहां इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी प्रकार के लाउड स्पीकर इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह बजते हैं, किसी पर्पस से बजते हैं, उनके लिए आपको एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री के पास इतने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर देने चाहिए, इतने वहां एप्लीकेशंस और मुकदमे कर देने चाहिए, ताकि भविष्य में आप जब कोर्ट जाते हैं, जब आप हाई कोर्ट जाते हैं, जब आप सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, तो वो डॉक्यूमेंटेशन लेकर जाया जा सके और वो आपके बेस बने कि साहब ये जो झगड़ा है ये मेरा झगड़ा नहीं है, हमने बहुत सारे पहले भी प्रयास किए, उनका सबका रिसीविंग आपको लेनी पड़ेगी। तो मुझे लगता है कि हमें दो तीन प्रयास ज़रूर सबको करने चाहिए। आप अगर सीधा नहीं कह सकते तो आप कम से कम ये डॉक्यूमेंटेशन करवा सकते, अदरवाइज इन डॉक्यूमेंटेशन के अलावा इन डॉक्यूमेंटेशन के बिहाफ पर आप जब एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री से क्लियरेंस लेकर आइए, वहाँ एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट आपके एरिया का होगा, वहाँ उनको इन्फॉर्म करिए और उनसे रिसीविंग लेकर आइए और साथ में उनसे कहिए कि हमें ये बताइए कि कितने डीबी का ये बजा सकते हैं और ये बजाने का अधिकार कब से कब तक है, आप हमें लिखित दीजिए। और वो ले जाकर मस्जिद को बताइए, वो वो ले जाकर मंदिर को बताइए, वो ले जाकर किसी बाइक वाले को, भैया देखो हम आपको ये नोटिस दे रहे हैं, इस इस आधार पर दे रहे हैं, ये नियम है, कृपया करके इनको बंद कर लीजिए, अगर आप नहीं करते तो हम आपके खिलाफ लीगल कार्रवाई करेंगे। नो डाउट इस प्रकार लोग कहेंगे कि मेरी रिलीजियस भावनाएं भड़क रही हैं, इसलिए वो कहेंगे कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तो फिर हमारे लिए लीगल रास्ते खुलते हैं। और लीगल रास्ते इस प्रकार से खुलते हैं कि तब आप महाराष्ट्र गवर्नमेंट को, UTTER PRADESH सरकार को या किसी भी गवर्नमेंट को सीधा ये अभी जो हम कहते हैं उन्होंने हमने कहा था उन्होंने नहीं सुना, तो फिर वो सरकारें बाद में कहती है हमारे पास कोई आया नहीं। जैसे करिश्मा भोसले ने कहा कि हम पहले एक एप्लीकेशन थाने में देकर आए, फिर हमने कमिश्नर को एप्लीकेशन किया, लेकिन कोई रिस्पॉन्ड नहीं आया, तो हम इनको रिक्वेस्ट करने आए। बाद में थाने को नो डाउट यही कहना है कि हमारे पास कुछ आया नहीं, क्योंकि वो हमारे यहाँ पूरे देश में थानों की ये एक एक चलन है कि आप उनको वो तहरीर दीजिए, आप उनको एप्लीकेशन दीजिए, वो कभी रिसीविंग नहीं देते, जबकि उनका रिसीविंग देना चाहिए, लेकिन वो रिसीविंग नहीं देते। अब पुलिस है तो पुलिस रिसीविंग नहीं दे रही है, आप क्या करोगे?
इसलिए वो वैसी एप्लीकेशंस के साथ ऑनलाइन एप्लीकेशंस और डॉक्यूमेंटेशन अपने को करना चाहिए और डॉक्यूमेंटेशन करके हमको दबाव बनाना चाहिए। हर एक व्यक्ति को जाकर इस तरह के जो प्लेसेस हैं, चाहे वो रिलीजियस प्लेसेस क्यों ना हो, उन प्लेसेस पर जाकर उनको रिक्वेस्ट करनी चाहिए, उनको बताना चाहिए कि भैया ये ये समस्या है। और फिर इसके बाद जनता का प्रेशर बनता है सरकार के ऊपर। लोकल एमएलए को बोलिए, लोकल एमपी को बोलिए, लोकल कॉरपोरेटर को बोलिए और उनसे कहिए कि हम अगली बार आपको वोट देने वाले नहीं हैं अगर अगर आप ये समस्या को समाधान नहीं कर सकते तो। अब वहां पर मस्जिद में जो जिस तरह से वो कह रही कि आपको अगर रहना हो तो रहिए, नहीं तो आप लोकेलिटी छोड़कर चले जाइए, करिश्मा को ऐसा बोला गया। मुझे लगता है कि हम छोड़ते छोड़ते कभी अफगानिस्तान छोड़ा, कभी पाकिस्तान छोड़ा, कभी बांग्लादेश छोड़ा, कभी म्यांमार छोड़ा, कभी कश्मीर में ये समस्याएं, कभी कब तक छोड़ेंगे भाई? कौन से कौन से समुद्र में गिरने जा रहे हैं? छोड़ते छोड़ते तो फिर केवल हिंद महासागर बचता है, हिंदू हिंद महासागर में जाकर कूद जाए और खेल कर ले खत्म। अगर हमको जीवित रहना है, इस देश में रहना है, तो इस देश में लॉ एंड ऑर्डर का पालन करवाना हमारी जिम्मेवारी बनती है। इसलिए हमको सरकार के सामने रिप्रेजेंटेशन करना चाहिए, हमको सरकार के सामने वो कहना चाहिए और हमको ये लीगली जो एक्शन ले सकते हैं, मौखिक एक्शन के साथ साथ लीगल एक्शन जो भी हमको लेने चाहिए वो सब लेने चाहिए। ये मैं चाहता हूँ कि पूरे देश में आप इन दोनों डॉक्यूमेंट्स को पढ़ें। इन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर अगर आपको पता नहीं लगता कि कौन अथॉरिटी बैठाई गई है तो वहाँ आरटीआई डालें, आरटीआई डालकर अथॉरिटी पता करें। आपको अगर फिर भी नियम नहीं पता लगते तो आप उनको आरटीआई डालकर नियम पता करिए। आजकल ऑनलाइन आरटीआई जाती हैं सारी, तो आप डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट के पास ये सब कुछ कर सकते हैं, बाकी स्टेशनों पर भी कर सकते हैं और बहुत सारे फोरम्स होते हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के पास रहते हैं, आप उन पर इस प्रकार की कार्रवाइयाँ करके आगे फॉरवर्ड करिए। मुझे लगता है कि इस पर काम ज़रूर होगा, लेकिन लीगली जब आप करेंगे तो होगा। नमस्कार। इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।